दोस्तों, कैसा होगा अगर शादी करने के अपराध की सज़ा में आपको अपने माता पिता, भाई बहन और वो घर जहां पर आपका पूरा बचपन बीता है उसको छोड़कर वहां से पच्चीस सालों के लिए जाना पड़े। आज की मूवी loving एक सच्ची कहानी पर आधारित है। ये मूवी दो हज़ार सोलह को रिलीज़ हुई थी और I am D B पर इसकी रेटिंग दस में से सात की है। ये कहानी उन्नीस सौ अट्ठावन के अमेरिका के एक छोटे से कस्बे कैरोलाइन काउंटी के वर्जीनिया की है। मूवी शुरू होती है जहां पर मिल्ड्रेड और रिचर्ड एक साथ बैठे होते हैं। तो मिल्ड्रेड रिचर्ड को बताती है कि वो मां बनने वाली है, जिसको सुनकर रिचर्ड कहता है कि ये तो बहुत ही बढ़िया न्यूज़ है। रिचर्ड एक ऐसे गांव में रहता था जहां पर कुछ वाइट फैमिलीज ब्लैक फैमिलीज के साथ मिलकर रहती थी। रिचर्ड के सारे दोस्त ब्लैक थे जिनके साथ वो बहुत ही एंजॉय करता था। वो शौकिया तौर पर गाड़ियों को ठीक करता था और रेसिंग पर बेट भी लगाया करता था और वो बहुत बार जीतने के बाद सब लोगों को पार्टी दिया करता था। रिचर्ड एक कंस्ट्रक्शन वर्कर था। अपना काम जल्दी जल्दी ख़त्म करके वो वहाँ से चला जाता है। वो मिल्ड्रेड को मैदान के बीचों बीच ले आता है और पूछता है कि उसको ये जगह कैसी लगी, क्योंकि उसने अपनी ज़िंदगी भर की सारी कमाई इस पूरी जगह को खरीदने में लगा दी है और वो यहीं पर एक प्यारा सा घर बनाएगा उनके लिए, और वो भी अपने हाथों से। फिर वो मिल्ड्रेड के पास आता है और उसे कहता है कि क्या वो उससे शादी करेगी। फिर मिल्ड्रेड खुशी के मारे वहां से चली जाती है और खेतों में काम कर रही अपनी छोटी बहन को सारी बात बताती है और वो कहती है कि वो दोनों बच्चा पैदा होने से पहले शादी कर लेंगे। फिर रिचर्ड मिल्ड्रेड और उसके पापा को लेकर वॉशिंगटन में जाता है, जहां पर रिचर्ड और मिल्ड्रेड कानूनी तरीके से शादी कर लेते हैं। फिर रिचर्ड अपने घर के नक्शे पर काम करने लगता है और साथ साथ अपना कंस्ट्रक्शन का काम भी जारी रखता है। फिर रिचर्ड एक दिन अपनी माँ के पास जाता है और उनसे पूछता है क्या आसपास सब कुछ ठीक है। फिर माँ कहती है कि पुलिस वाले तुमको ढूंढते ढूंढते यहाँ पर आए थे। फिर रिचर्ड अपनी माँ को कहता है कि आपने उनको बताया नहीं मैं कहाँ पर मिलूंगा। फिर उसकी माँ उसको कहती है कि अगर मुझको पता होता तो मैं उनको बताऊंगी। जब एक रात रिचर्ड अपनी बीवी के साथ सोया होता है तब पुलिस वाले एकदम से अचानक दरवाज़ा तोड़कर अंदर आ जाते हैं। शेरिफ रिचर्ड से पूछता है कि तुम इस औरत के साथ क्या कर रहे हो, तो मिल्ड्रेड कहती है कि वो उसकी बीवी है। तब रिचर्ड दीवार पर लगी हुई तस्वीर की ओर इशारा करता है जो एक सर्टिफिकेट रहता है उनके हस्बैंड वाइफ होने का। फिर उसके बाद इन दोनों को जेल में बंद कर दिया जाता है और अगली सुबह रिचर्ड loving की जमानत हो जाती है। बेल रजिस्टर पर साइन करते हुए वो सरकारी कर्मचारी से पूछता है कि उसकी बीबी को क्यों नहीं छोड़ा गया। तब वो कहता है कि मुझसे बढ़िया आपको जज साहब बताएंगे सोमवार को। रिचर्ड वहां से चला जाता है। वो अपने दोस्त के साथ बैठा होता है और उससे पूछता है कि पुलिस वालों को उसकी शादी के बारे में कैसे पता चला। तो दोस्त कहता है कि शायद किसी ने बताया होगा। अगले ही दिन फिर से रिचर्ड पुलिस स्टेशन चला जाता है और अपनी बीबी को छोड़ने के लिए कहता है, लेकिन वो सरकारी कर्मचारी फिर से उसको कहता है कि सोमवार को ही सब कुछ पता लग सकता है। फिर रिचर्ड वहां से बाहर निकलता है। फिर शेरिफ ब्रूक्स उसको अपने पास बुलाते हैं और उसको बताते हैं कि वो मिल्ड्रेड की ज़मानत नहीं करवा सकता सिर्फ उसकी नस्ल के लोग ही उसकी ज़मानत करवा सकते हैं। शेरिफ रिचर्ड को कहता है कि उसे अफसोस है कि उसके पिता निग्रो के लिए काम करते थे और कहता है कि तुम्हारे कस्बे वाले लोग लगता है कानून अच्छे तरीके से नहीं जानते, वो अलग अलग नस्ल को पैदा कर रहे हैं, बाद में उनके आने वाली औलादें ही उनको पहचान नहीं पाएंगी क्योंकि उनके कई बच्चे गोरे और कई काले पैदा होंगे। फिर शेरिफ की छोटी सोच के बारे में पता चलता है जब वो ये कहता है कि ये ऊपर वाले का ही कानून है कि उसने एक चिड़िया को चिड़िया और एक कौवे को कौवा बनाया। फिर शेरिफ उसको घर जाने के लिए कहता है। जाने से पहले वो रिचर्ड से कहता है कि अगर वो दोबारा मिल्ड्रेड की ज़मानत के लिए वहाँ पर आया तो उसको जेल में डाल देगा। उसके बाद मिल्ड्रेड के डैड उसको छुड़ाकर ले आते हैं। फिर अगले दिन मिल्ड्रेड और रिचर्ड वकील से सलाह लेने के लिए जाते हैं, जिसमें वो वकील बताता है कि काले और गोरे की शादी गैर कानूनी है, अगर वो अपनी शादी तोड़ देते हैं तो उनको कोई भी सज़ा नहीं होगी, अगर उन्होंने ऐसा नहीं किया तो उनको पच्चीस सालों तक इस राज्य से बाहर निकाल दिया जाएगा। फिर ये कोर्ट में अपना जुर्म कबूल कर लेते हैं और इनको पच्चीस सालों तक राज्य से बाहर निकाल दिया जाता है। फिर ये दोनों मिल्ड्रेड के दोस्त जो कहीं किसी और शहर में रह रही होती है उसके पास जाकर अपार्टमेंट में रहने लगते हैं। फिर एक रात मिल्ड्रेड अपने दिल की बात रिचर्ड को बताती है कि उसकी इच्छा थी कि उसके पहले बच्चे का जन्म अगर तुम्हारी माँ के हाथों से होता तो कितनी खुशी की बात होती। रिचर्ड अगले ही दिन सामान पैक करता है और रात के अंधेरे का फ़ायदा उठाकर अपने बचपन के दोस्त के साथ उसको घर ले आता है, जहां पर सारे घर वाले एक दूसरे से मिलकर बहुत खुश होते हैं। मिल्ड्रेड को बेटा होता है जिसको पाकर ये दोनों बहुत खुश होते हैं, पर अगले ही दिन पुलिस वाले इनको पकड़कर कोर्ट में पेश कर देते हैं, जहां पर इनका वकील इनका बचाव करते हुए ये झूठ कहता है कि शायद उसने ही इन दोनों को गलती से ये कह दिया था कि बच्चे के जन्म के वक्त वो यहाँ पर आ सकते हैं, जिसके कारण कोर्ट इनको कोई भी सज़ा नहीं देता, लेकिन इनको वापस उसी शहर में जाना पड़ता है जहां पर रिचर्ड अपने कंस्ट्रक्शन वाले काम में जुट जाता है। धीरे धीरे ये फैमिली बड़ी होती है और इस घर में अब टोटल पांच मेंबर हो चुके हैं। एक दिन मिल्ड्रेड टीवी पर काले लोगों को आज़ादी दो का रोस मार्च प्रदर्शन देखती है और बाद में वो एक पत्र लिखती है अटॉर्नी जनरल कैनेडी को। थोड़े दिनों बाद बार्नी कोहन जो कि एक वकील होता है उसका फ़ोन आता है जो कहता है कि वो उन दोनों की इस केस में मदद कर सकता है और कहता है कि आप एक बार अपने पति के साथ मुझको मिलने के लिए ज़रूर आइएगा। वो दोनों उसको मिलने के लिए ऑफिस में जाते हैं, जहां पर वो वकील बताता है कि वर्जीनिया के किसी भी कोर्ट में उनका रिजल्ट नेगेटिव ही आएगा क्योंकि वो काले लोगों के खिलाफ है, और कहता है कि उन दोनों को सुप्रीम कोर्ट में अपना केस लगाना होगा। सुप्रीम कोर्ट में तभी केस लग सकता है जब आप सज़ा मिलने के साठ दिन बाद अप्लाई करते हैं, लेकिन उनको तो अब पाँच साल हो चुके हैं। वो उनको ये सुजेशन देता है कि अगर वो वापस वर्जीनिया को चले जाएं और अपने आप को गिरफ्तार करवा लें तब वो सुप्रीम कोर्ट में आसानी से अपना केस खोल सकते हैं। उन दोनों को ये आइडिया कुछ अच्छा नहीं लगता और वो वहाँ से चले जाते हैं। फिर कुछ दिनों बाद उनका सबसे छोटा बेटा खेलते हुए कार से टकराकर घायल हो जाता है। मिल्ड्रेड अपना सारा सामान पैक कर लेती है और कहती है कि उसको वापस घर जाना है, वहां जाकर जो होगा देखा जाएगा। फिर वो वर्जीनिया में किसी सुनसान से इलाके में जहां पर एक बहुत अच्छा घर बना रहता है वहां पर जाकर किराए पर रहने लग जाते हैं। वहां से मिल्ड्रेड बार्नी कोहेन को एक खत लिखती है जिसमें लिखा रहता है कि इतने दिनों तक आपका कोई जवाब नहीं मिला तो हमारी सारी उम्मीदें अब ख़त्म हो चुकी हैं। उस खत को पढ़ने के बाद बार्नी प्रोफेसर जो लॉ के विशेषज्ञ होते हैं उनसे अपनी मीटिंग फिक्स करवाता है और उनसे जाकर मिलता है। वहीं पर एक फिल नाम का वकील रहता है जो कि नागरिक अधिकारों के लिए लड़ता है। फिर बार्नी प्रोफेसर को बताना शुरू करता है कि ए सी एल यू ने उसको एक केस रेफर किया था जो अलग रंगों की शादी के बारे में है। उसने इसके खिलाफ वर्जीनिया कोर्ट में अर्जी भी लगाई थी पर इसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। फिर बार्नी और फिल जब बाहर निकलते हैं तो फिल बार्नी से संवैधानिक कानून के तजुर्बे के बारे में उससे राय पूछता है। तो बार्नी कहता है कि उसको इसके बारे में कोई तजुर्बा नहीं है। फिर फिल उससे कहता है कि ये केस अमेरिका के संविधान को हमेशा के लिए बदल देने वाला है। अगले दिन फिल loving परिवार को जज के आए फैसले को पढ़कर सुनाता है जिसमें लिखा रहता है कि हमें भूरा काला सफ़ेद बनाने वाला वो ऊपर वाला है और हमको अलग अलग जगहों पर रखने वाला भी वो ऊपर वाला है और उसकी इस व्यवस्था की हिफाजत के लिए इस तरह की शादी की यहाँ पर कोई भी ज़रूरत नहीं है। अगर बनाने वाले ने ही अंतर किया है तो हम दो अलग लोगों को कैसे एक कर सकते हैं। फिर फिल कहता है जज के इस तरह के फैसले ने उनके लिए सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे खोल दिए हैं। फिर बार्नी मिल्ड्रेड को कहता है कि लाइफ मैगजीन ने हमसे कांटेक्ट किया था और वो आप दोनों की तस्वीर लेना चाहते हैं क्योंकि उनको लगता है कि आप यकीनन सुप्रीम कोर्ट पहुंचेंगे। अगले दिन शाम को जब रिचर्ड अपनी गाड़ी को ठीक कर रहा होता है तो लाइफ मैगजीन की तरफ से ग्रे विलेट आता है और रिचर्ड से मिलता है। फिर रात को जब वो खाना खा रहे होते हैं तो ग्रे विलेट उनको अपनी बहादुरी और पागलपन के किस्से सुनाता है कि कैसे वो पिक्चर लेने के लिए पचासवीं मंजिल से लटक गया था और सबकी सांसें रुक गई थी। सब ये सुनकर बहुत हंसते हैं। फिर बार्नी चुपके से बिना बताए सरप्राइजिंगली उनकी पिक्चर्स क्लिक करता है क्योंकि वो चाहता है कि सब कुछ रियल हो ना कि फेक, इसीलिए वो उनको बताकर उनकी पिक्चर्स नहीं खींचता। अगली सुबह बार्नी loving फैमिली को समझाता है कि वर्जीनिया में अगर आपको कोई भी पकड़ लेता है तो मुझको कांटेक्ट कीजिए, मैं सब कुछ संभाल लूँगा और आपको एक मिनट भी जेल में नहीं रहने दूंगा। जब वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं तो फिल और बार्नी आपस में कहते हैं कि अगर ये दोनों गिरफ्तार हो गए तो वो उनका बचा नहीं पाएंगे।
फिर जब रिचर्ड काम से घर जाने वाला होता है तो देखता है कि उसकी गाड़ी में ईंट पर लिपटी हुई न्यूज़पेपर होती है जिसमें उसकी और उसकी वाइफ की पिक्चर होती है, जिसको ग्रे विलेट ने चुपके से खींचा था। फिर रिचर्ड इधर उधर नज़र घुमाकर देखता है ताकि पता लग सके कि ये काम किसने किया है, लेकिन उसको कुछ भी पता नहीं चलता। जब गाड़ी से वो घर आ रहा होता है तो उसे लगता है कि कोई उसका पीछा कर रहा है। वो गाड़ी की स्पीड बढ़ा देता है। वो जिधर भी मोड़ काटता था वो ड्राइवर उसके पीछे ही मोड़ काट देता था। फिर वो जल्दी से अपने घर पहुंचता है और घबराया हुआ अपनी बेटी को कहता है कि अपनी माँ से कहे कि बंदूक लेकर बाहर आए। वो रात भर अपना पीछा करने वाले का बरामदे में बैठकर इंतज़ार करता है, लेकिन कोई भी नहीं आता। अगले दिन कुछ न्यूज़ रिपोर्टर मिल्ड्रेड का इंटरव्यू ले रहे होते हैं तो रिचर्ड मिल्ड्रेड को अपने पास बुलाकर कहता है कि ये सब ड्रामा अब बंद करो क्योंकि उसको कोई उम्मीद नहीं है। लेकिन मिल्ड्रेड कहती है कि उसको अपने केस को मजबूत करने के लिए ये सब कुछ करना ज़रूरी है और वापस इंटरव्यू देने के लिए चली जाती है। फिर अगले दिन फिल और बार्नी उनके घर पर आते हैं और कहते हैं कि वो अब सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं। वर्जीनिया कोर्ट भी वहां पर अपनी दलीलें रखेगा, पर ए सी एल यू से जुड़ने से हमारी पूरी बात कोर्ट में सुनी जाएगी। तब रिचर्ड कहता है कि हमारे साथ इतना कुछ करने के बाद भी वर्जीनिया कोर्ट भला क्या दलीलें रखेगा वहां पर। तो बार्नी कहता है कि वो आपके बच्चों को मुद्दा बना सकते हैं, जैसे कि अगर दो अलग नस्ल गोरे और कालों की शादी से पैदा हुए बच्चों को वो नाजायज़ ठहरा सकते हैं। फिर बार्नी कहता है कि आपको अपने केस का रिजल्ट देखने के लिए कोर्ट में ज़रूर आना चाहिए, पर रिचर्ड और मिल्ड्रेड इसके लिए मना कर देते हैं क्योंकि वो अपने बच्चों के लिए इस तरह के शब्दों को नहीं सुन सकते। फिर अगले दिन बर्नार्ड कोहेन अपनी सारी दलीलें कोर्ट के सामने रखता है जो कि बिल्कुल जायज़ होती हैं। वो तर्क के आधार पर ऐसे मुद्दों को उठाता है जिनको सुनने के बाद कोर्ट फैसला लविंग परिवार के हक में ही सुनाता है। ये खुशखबरी बर्नार्ड मिल्ड्रेड लविंग को सुनाता है, जिसको सुनकर वो बहुत ही खुश होती है। वो बाहर आके अपने पति को देखती है। रिचर्ड उसको देखकर समझ जाता है कि फैसला उनके हक में आया है। फिर ये दोनों वर्जीनिया आ जाते हैं, जहां पर रिचर्ड ने पहली बार मिल्ड्रेड को वो जगह दिखाई थी, वहीं पर वो आकर अपना घर बनाता है। कोर्ट के फैसले के सात साल बाद एक शराबी ड्राइवर द्वारा रिचर्ड की कार एक्सीडेंट में मौत हो जाती है। फिर मिल्ड्रेड उसके बाद कभी भी दूसरी शादी नहीं करती और वहीं पर अपनी पूरी ज़िंदगी बिताती है, जहां पर उसके पति ने उसके लिए घर बनाया था। तो दोस्तों यहीं पर मूवी की एंडिंग हो जाती है। अगर शॉर्ट में कहूँ तो ये कहानी उस समय की है जब गोरे लोग ये समझते थे कि काले लोग हमेशा उनकी गुलामी के लिए ही बने हैं, लेकिन इन दोनों ने उस मानसिक कट्टरवादी सोच को चुनौती दी और अमेरिका का संविधान बदल के रख दिया।
जिसमें अब ये लिख दिया गया है कि अब गोरे और कालों में कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा, सबको समान अधिकार होंगे। कोई भी किसी भी नस्ल का क्यों ना हो, वो उससे शादी करके अपनी पूरी ज़िंदगी बिताने का अधिकार रखता है। तो ये थी लविंग मूवी की पूरी कहानी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि इसको बनाने में मैंने बहुत मेहनत की है। फ्यूचर में आप कौन सी वीडियो का एक्सप्लेनेशन देखना चाहेंगे मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। मैं आपको फिर मिलूंगा अगली बार, तब तक के लिए गुड बाय।